हेलो व्यूअर्स, Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। इससे पहले भी हमने आपके साथ कढ़ी की दो रेसिपी शेयर की, जो आपने बहुत पसंद की। इसलिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं राजस्थानी gwar fali ki kadhi. डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Rajasthani gwar fali ki kadhi बनाने के लिए हमने 250 ग्राम गाढ़ा और फ्रेश दही लिया है। साथ ही में हमने लिया है दो टेबलस्पून बेसन। साथ ही में हमने ली है 100 ग्राम ग्वार फली। तो ग्वार फली के आगे और पीछे के किनारों को हमने निकाल दिया और इसे सेंटर में से कट कर लिया। और हमने जो बेसन लिया है उसे हम दही में ऐड कर देंगे और इसे दही के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लगातार चलाते हुए इसे फेंटते रहेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रह जाए। तो देखिए, हमने दही के साथ बेसन को अच्छे से मिक्स कर लिया और इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। इस स्टेज पर हम इसमें एक गिलास पानी ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कढ़ी बनाने के लिए हमने दही का इस्तेमाल किया है, आप छाछ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब एक पैन में दो टेबलस्पून तेल अच्छे से गरम कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा। कुछ सेकंड तक जीरे को तेल में सोटे करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे ग्वार फली और ग्वार फली को हम तेल में अच्छे से फ्राई करेंगे। तो गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। देखिए, कढ़ी बनाने के लिए अगर ग्वार फली को फ्राई ना करना चाहो तो आप इसे प्रेशर कुकर में बॉईल भी कर सकते हो, लेकिन इस तरह से जब इसे फ्राई करके बनाएंगे तो इसे बनाना और भी आसान हो जाएगा। तो दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर फ्राई करने के बाद हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। साथ ही में हाफ टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और मसालों की भुनाई करते वक्त हम इसमें एक चौथाई कप पानी ऐड करके इन मसालों को अच्छे से भून लेंगे। देखिए, अगर आपने हमारी राजस्थानी कढ़ी और पकोड़ा कढ़ी की रेसिपी नहीं देखी है तो इसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब इसे कवर कर देंगे और गैस की फ्लेम को लो करके लो फ्लेम पर ग्वार फली को मसालों के साथ कुछ देर तक पकाएंगे।
तो इसे कवर करके हमने लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लिया। ये देखिए, ग्वार फली की मसालों के साथ अच्छे से भुनाई हो चुकी है और इसका तेल भी सरफेस पर आने लगा है। तो एक बार इसे चेक कर लेंगे। और हमने दही में जो बेसन घोल कर रखा है उसे हम इस स्टेज पर ऐड करेंगे, क्योंकि हमने दही में बेसन को पहले से घोल के रखा हुआ है। तो ऐड करते वक्त इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको कढ़ी कितनी गाढ़ी रखनी है या फिर पतली रखनी है, उस हिसाब से आप इस स्टेज पर पानी ऐड कर सकते हैं। तो हमने एक चौथाई कप पानी ऐड कर दिया। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसमें एक उबाल आने देंगे। हाई फ्लेम पर एक उबाल आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। एक बार इसे चला लेंगे और लो फ्लेम पर इस कढ़ी को कुछ देर तक और पकाएंगे। तो देखिए, हमने इस कढ़ी को लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए अच्छे से पका लिया। साथ ही में हमारी जो कढ़ी है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और कढ़ी के लिए तड़का तैयार करेंगे। तड़का लगाने के लिए हमने एक टेबलस्पून घी अच्छे से गर्म कर लिया है। आप तड़के के लिए एक टेबलस्पून तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसमें हम हाफ टेबलस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड करेंगे और लहसुन को तेल में या फिर घी में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये गोल्डन ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि लहसुन का कलर ब्राउन हो चुका है। इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबलस्पून साबुत धनिया। साथ ही में ऐड करेंगे दो सूखी लाल मिर्च और ऐड करेंगे एक टीस्पून कसूरी मेथी। ये तीनों चीज़ें हम गैस की फ्लेम को ऑफ करने के बाद ही इसमें ऐड करेंगे। तड़के को कढ़ी पर ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हमारी जो कढ़ी है वो सर्व करने के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं कि हमने इसकी कंसिस्टेंसी को कुछ ऐसा रखा है। तो खाने के लिए तैयार है Rajasthani gwar fali ki kadhi। Video पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि ऐसी ही आसान रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।